नेतृत्व को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। नेतृत्व को इंग्लिश में आप लीडरशिप कह सकते हैं और लीडरशिप की स्पेलिंग होती है L E A D E R S H I P leadership. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसका नेतृत्व समूह को संगठित और प्रेरित करता है तो आप कह सकते हैं his leadership organizes and motivates the group. His leadership organizes and motivates the group. या अगर आप ये कहना चाहें कि संगठन के विकास में अच्छा नेतृत्व महत्वपूर्ण अवधारणा है तो आप कह सकते हैं good leadership is an important concept in the development of an organization. Good leadership is an important concept in the development of an organization. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह नेतृत्व और समस्याओं को सुलझाने में माहिर है तो आप कह सकते हैं he is adept at leadership and solving problems. He is adept at leadership and solving problems.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।